नमस्कार दोस्तो स्वागत है मरी यूटुब चैनल पे साथ ही साथ और एक जॉब नोटिफिकिशन और एप्सोड में इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया गोबर्मेंट के तरफ से बिल्कुल नियू और फ्रेश जॉब वेकेंसी का अप्रिट है और इसमें टीचर पो इसे एक ब्राउजर पर जाना होगा जैसे कि मैं यहां पर गूगल क्रॉम पर हूं तो आपन करना होगा आपको आपन कीजिए सर्च बॉक्स में लिखी जैसे कि सैनिक सातारा डॉट ओर जी उसके बाद एंटर कर देना है उसके बाद एक पेज खोल के आएगा वह हम लोग क आफिशल पॉटल ऑर जहां से वह लोग र्रूटमेंट के हैं और यह डोटल गवबर्मेंट की पॉटल है से तरफ से तो यह जोब भी गवर्मेंट होने वाला है तो देखिए यह पेज़ खूल किया है साइनिक सातारा सोरी साइनिक सातारा डॉट और जी तो इसाथ फ्लैस अड़ यहां पर नहीं है इसलिए नहीं दिखा रहा है थोड़ा यह नहीं यह रहा है इधर लोगों लगा है देखिए सेंटरल गॉबर्मेंट का डिफेंस मिनिश्ट्री और डिफेंस के तरफ से यह जोब एक्चुली तो यहां इधर देखिए न्यूज जो दिख रहा है इधर न्यूज एक मेंशन हो रहा है जो स्क्रूल हो रहा है यहां पर देखिए वैकेंसे फॉर्ड पोस्ट और बहुत सारे हैं अप्लाय अप्लिकेशन फॉर् यहां पर फॉड करना है आपको नेम आपको फोट Days नेम जो भी अपन का बॉल कर दिजी क्या है यहां पर फ्रेंड होगा डिटल श मज्ए हैं ज्यादा कुछ नहीं है सिंपल सा कोremos है यहां प्र मैरेट हो उनमेर टनम ट्यूर प्रफेंथर बरना होगा आप लोगो को लाश्ट में डेट सिगनेचर कर दिना है तो ऐसे इसको फोर्म भरना होगा एया हम लोग का उसे तरह हम लोग आडवर्मनाश्मेंट पड़ेंगे यहां सिह हम के गए तें तो Books छिसुन सारा functioning under signic school society ministry of defense मतलब यह ministry of defense central government के तरप से है लेकिन यह जो work हो रहा है under मतलब running हो रहा है ministry of defense के under में यह school running हो रहा है तो government ही है तो चली हम लोग बात कर लेते हैं इसका जो details है जैसे कि अगर बात करें तो हम लोग का जो advertisement का details क्या qualification है और क्या क्या सब तो यहां पर हम लोग जो advertisement call क्या है उसको हम लोग फड़ा देख लेते हैं पहला जो हम लोग का post है serial number पर दिया गया है एक करके जो है PGT chemistry on regular basis इसके लिए post जो है एक post है general के लिए और जो qualification है यहां पर देखिए master degree in chemistry with at least 50% mark from recognized university और पोस्ट ग्राजुए डिप्लोमा इन chemistry awarded बाई अनिवर्सिटी और दिली और msc degree in biochemistry तो यहां पर details दिया गया है और उस end करके दिया गया है यहां पर उसके बाद और भी किया गया है दिखिए तो यह हम लोग का हो गया पहला जो PGT chemistry on regular basis तो यह आपको दिख रहा होगा यह हम लोग का essential qualification हम लोग को चाहिए उसके बाद desirable यहां पर लिखा गया है आप यह सब qualified होना चाहिए higher qualification यह respective subject experience of teaching in residential public school यह सब होना चाहिए आपको तो यहां पर mention किया गया है जो objective यह भी आपको fulfill करना पड़ेगा तो इसके लिए salary basis इदर में दीख रहा होगा आप लोगों देखिए 47,600 रुपया है और इसमें जो age criteria है age between 21 to 40 years इसके अंदर में होना चाहिए इससे ज्यादा नहीं होना आगा 20 से कम है तो नहीं हो पाएगा अगर 40 से ज्यादा है तो भी नहीं हो पाएगा इसके अंदर माना चाहिए किस से लेके 40 उसी तरह next हमलोग का पोस्ट आता है PGD in mathematics on regular यह भी regular है इसमें भी एक पोस्ट है उसके लिए यहां पर qualification दिया गया master degree in mathematics at least 50% mark from recognize और ED भी किया है डिपलोमा किया है और 3 year experience in teaching तो भी हो सकता है और यह दोनों होगा नहीं तो यह होगा MS ED in mathematics from recognize college उसके लिए देखिए salary यहां पर mention किया गया है same salary है और इसमें भी age criteria हो ही है फिर आते हैं physics के लिए हैं यहां पर देखिए PGD on physics सब regular है इसमें आप लोग regular हो जाए गया कीवर में यहां पर देखिए एक पोस्ट है इसमें जो qualification है देखिए master degree in physics with at least 50% इसे तरह और क करके लगा गया है इसमें कुछ criteria है जो आप लोग को fulfill करना पड़ेगा साथ यहां पर salary देखिए और यहां पर जी age criteria है हम लोग का 21 से लेके तो निची आते हैं यहां पर देखिए PGD यहां लोग का PGD physics TGT mathematics उपर में सायद mathematics एक था यह हम लोग का PGD था यह TGT mathematics इसमें भी एक है इसमें SC के लिए हैं देखिए यहां पर यहां पर यहां लोग का है जेंडरल और अंडर जब्ड उसी तरह यहां पर graduate in mathematics with at least 50% and B.E.D. degree और recognized diploma in education और क्या गया है तो यह भी होना चाहिए यह होगा तो चलेगा नहीं तो यह दोनों होना चाहिए आप लोग must have qualified in CTET और state TET जो हम लोग का teacher entrance test होता है उसमें qualified होना ज़रूरी है इसमें जो salary है थोड़ा कम है 44,900 यह जिसमें भी कम है 21 से लेके 35 होना चाहिए बाकिसमें 40 था इसमें 35 है उसी तरह यहां पर देखिए TGT on science इसमें two post है ST के लिए एक SC के लिए एक देखिए इसमें जो qualification है graduate with two subject of history, political science, economics, sociology and geography with at least 50% तो यह होना चाहिए आप लोग को यहां पर भी दिया गया है और भी और करके दिया गया है end करके तो यह सब qualified को होना जरूरी है साथ ही यहां पर कुछ articles दे गया है जो कि आप लोग को fulfill करना पड़ेगा साथ ही इधर देखिए salary कितना है इसमें भी हम लोग का age criteria जो है 35 तक है और यहां पर और एक है post हम लोग का laboratory assistant जो हम लोग का chemistry basis में आ रहा है इसमें एक है ST के लिए एक post है इसका जो essential qualification है intermediate science और equivalent in chemistry with at least 50% intermediate मतलब आप अगर plus two हैं और 50% chemistry subject ले कि 50% pass किये हैं तो कर सकते हैं और यहां पर बोला जा रहा है अगर graduate in chemistry from recognized university तो भी हो सकता है higher qualified in respective subject अगर chemistry subject में आप higher qualified हैं तो भी कर सकते हैं यह होगा तो यह objective है यह भी अब लोग को अगर होगा तो chances ज्यादा होगा सेलेक्शन होने के लिए इसका जो salary है 25500 25500 इसका जो age criteria है 11 से लेके 35 कुछ तरह यहां पर pay scale सब दिया गया है देखिए order allowance as for the signing school society rule and regulation subsidized education for two children and free messaging for self accept during vacation rent free accommodation as available तो यह सब आपको इधर से मिलने वाला है government के तरफ से जो allowance है तो how to apply कैसे apply करना है आपको यह site पर जाना है और यहां पर बोला जा रहा है fill करना है नहीं कैसे fill करना है वो आगे बताएंगे आप लोग को देखिए इसमें कुछ points अब दिये गया है तो यह सब को आपको पढ़ना पड़ेगा आभी जैसे हम लोग in view of lockdown due to covid-19 candidate में send their application no prescribed format only in soft copy to the school email तो आप लोग को head copy नहीं भीज़ना है यहाँ पर जो mail id दिये गया है यहाँ पर देखिए तो यह mail id पर आपको जो भी scanning करके आपको document send कर देना है जैसे हम लोग यहाँ पर देखे थे यह बला application को fill करना है इसको scan करना है साथ ही साथ आपको जितना भी document है उसको scan करके यह बला mail id में भीज़ देना है उसको बोला जाए eligibility candidate will be called for written test practical test class teaching demo and interview through email और sms और post तो जो जो सिलेक्शन होंगे उसके हिसाब से ओलोग जो आगे का process के लिए ओलोग mail करेंगे या फिर message करेंगे कुछ भी करेंगे और आपको को intimate करेंगे उसको अगर आप सिलेक्शन होते हैं तो सिलेक्शन मतलब यह जो टेस्ट अटिंड करने से पहले आप लोग को चार्जेस बे करना पड़ेगा जो कि 100 रुपी से से के लिए और जनेरल के लिए 300 पूर नोन रिफॉंडबल है जो कि ओन बहाफ और प्रिंसेपल सानिक स्कूल साता र जो कि इसके नाम से देना होगा आपको डिमांड राप करके तो इसका अप्लिकेशन एलोंग इडर इलिमेंट डॉकुमेंट मस्ट प्रिंसिपल सानिक स्कूल साता रहा यह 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 से तो डेट हम लोग का लाश्ट डेट कितना ना 15 में यहां पर भी मेंशन किया गया है उसम कुछ भी उधर से डॉकुमेंट भेजते हैं या फिर आपको कॉल लेटर आता है तो अपडेट रही है मॉवाइल से फिर मेल से क्योंकि उधर भी भेजते हैं हम लोग का डिजिटाली भेजेंगे अगर इधर आएगा मतलब आपका पोस्ट से भेजेंगे तो डिले हो जाग सब का सर्टिपिकट आपको देना होगा अगर आप सेस्ट हैं तो इन कंप्लीट अप्लिकेशन से अल भी रिजेक्टेड होगा नो टीडिया विल भी एड्मिसबल फॉर एंटर्व्यू आपको जो हम लोग का ड्राइफिंग और जो भी ट्राविलिंग आलावेंस रहता है लोगो नहीं देंगे और खुद का खर्चा पर आपको जना होगा तो इसे कुछ पॉइंट देगे हैं तो यह था मेरा कंप्लीट वीडियो जो कि आप लोग को बताया है जो कि हम लोग का टीचर पोस्ट के लिए मिनिस्ट्री ऑप डिफेंस के तरफ से बैक एंड से निकल क आपको पता चल जाएगा आप सेलेक्शन हो गए हैं तो वहां पर आपको इंटर्वू के लिए ब्ला जाएगा जो भी रेटिन टेस्ट प्रेक्टिकल टेस्ट तो यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर है तो एक लाइक अगर नहीं लगा है तो डिसलाइक और अगर आप इ गर्चे बाहर मजाएं थांक यू